हेलो फ्रेंड्स, वेलकॉम बैक टू माई चनल, फ्रेंड्स आज मैं आपको बोड़ी पर से हमेशा के लिए छुटकारा दिलाने का एक ऐसा नुसका बताऊंगी, इस नुसके से आप अपने बोड़ी पर हुए स्टेच मार्ट से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं, फ् अगर आम अपनी तबच्चा का दियान नहीं रख रहे हैं तो हमारी तबच्चा बेजान हो जाती हैं और बेजान होने के बाद उस पे दरारे आ जाती हैं जिसकी कारण हमारी बोड़ी पर स्टेच मार्क्स हो जाते हैं अगर आप अपनी बोडी पर हुए स्टेच मार्क से चुटकारा पाना चाते हैं तो एक बार इस नुस्खे का ज़रूर यूज़ कीजिएगा इस नुस्खे में आपको लेना होगा नारियल तेल नारियल तेल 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 है जो कि हमारी बेजान स्किन में जान डाल देता है अगर हम इसके मसाच अपनी स्टेच मार्क से वेले एरिया पर करते हैं तो यह हमारी बोडी की अंदर जाकर स्किन की अंदर जाकर वहाँ पर हुए स्टेच मार्क की जो दरारे होते हैं उन्हें तेजी से भरने का कार्या करता है तो आपको अपने स्टेच मार्स को रिमूफ करने के लिए यहाँ पर लेना होगा नाडियल का तेल अगर आपकी बोड़ी पर स्टेच मार्स का एरिया जादा है तो आप एक चम्मच नाडियल तेल लीजेगा क्योंकि इतने ही तेल से मालिस अगर आप करेंगे तो वो बहुत सारे एरिया में बहुत ही अच्छे से हो जाईगी इसके बाद आपको इसमें एड करना होगा नीमू का रस नीमू के रस के अंदर विटामिन सी बहुत पाये जाता है सीटरिक एसिड पाये जाता है यह सीटरिक एसिड और विटामिन सी का भंडार है जो कि हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है जब हम इसकी मसाद अपने स्टेच मार्क्स वाले एरिया पर करेंगे तो यह उसमें दरारों को तेजी से भरने का कार्या करेगा और कुछ ही दिनों में आपके स्टेच मार्क्स को ऐसे गायब करेगा मानों आपके बोड़ी पर कभी स्टेच मार्क्स हुए ही ना हो आपको इसमें आदे कटे निम्बू करस एड़ करना होगा इस तरह से आप इसमें आदे निम्बू करस एड़ कर लीजेगा निम्बू का रस एड़ करने के बाद आप इसे मिक्स किजिएगा मिक्स करने के बाद आपको ये कुछ इस तरह का दिखाई देगा अब आपको इसमें सबसे इंपोर्टेंट सबसे जरूरी जिससे कि आपके स्किन बिल्कूल ही आपके स्किन टॉन की जैसे हो जाएगी यानि कि एक ही बार में आपके बोड़ी पर हुए स्टेच मार्स अमेशा के लिए गायब हो जाएंगे इसके लिए आपको यूज करना होगा कोफी पाउडर का, किसी भी कंपनी की कोफी पाउडर को आप यूज कर सकते है, कोफी पाउडर के अंदर कैफिनों पाहे जाता है, जो की हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छी होती है, और ये स्टेच मार्क्स को ऐसे गायब करती है, जैसे कि मानो कभी हुए ही ना हो आदे चमच के लगबग आपको इसमें कोफी पाउडर एड़ करना होगा या भी आप एक पाउच एड़ कर लीजेगा इसके बाद फेंट्स आप इन्हें मिक्स कीजिएगा देखिए कितरी अच्छी से और कितरी जल्दी से मिक्स हो चुका है आपको इसे इस तरह से मिक्स कर लेना होगा और इसका पेश्ट बना कर तयार कर लेना होगा इसके बाद आपको इसे अपने स्टैच माक्स वाले एरिया पर लगाना होगा आपको इसे लगाना कैसे है आपको इसे अपने हाथों की सायता से लगाना होगा इस तरह से आप इसे अपने हाथों पर लगाईए और इसकी पांच मिनाद तक स्टेच माक्स वाले एरिया पर मसाज कीजिएगा क्योंकि फेंट से मसाज करने से यह पेष्ट हमारी स्किन के अंदर जाएगा और जो रूखापन है जो बेजानपन है जिसके कार हमारी बोड़ी पर स्टेच माक्स हो रहे हैं या प्रेगनंसी के दोरान आपको स्टेच माक्स हुए हैं तो यह उन्हें असानी से बहुती यूज कर लीजेगा वीक में चार बार यूज करने से आपके स्टेच माक्स हमेशा के लिए ऐसे गायब हो जाएंगे कि मानों वो कभी हुए ही ना हो फ्रेंट्स इसे अपनी बोड़ी पर लगाने के बाद आपको आदे घंटे तक इसे अपने स्टेच माक्स वाले एरिया पर लगाकर रखना होगा जब आदर घंटा पूरा हो जाएगा तो आप अपने स्टेच माक्स वाले एरिया को नॉर्मल वोटर से वोश कर लिजेगा तो आप इसका यूज कीजे और अपनी बोड़ी पर हुए स्टेच माक्स से हमेशा के लिए छुटकारा पाएगे तो ये